Hello students, welcome once again in Sunder Sir's classes. How are you? Hope you all will be fit and fine. मैं Sunder sir एक बार फिर सबका स्वागत करता हूं Sunder Sir's Classes में। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले तो sorry for your waiting for new video for some time due to some personal reasons. कुछ कारणों से वीडियो जो है आने में थोड़ी देरी हुई, इसके लिए क्षमा। तो चलिए हम अपनी जो सीरीज़ चली हुई उसी सीरीज़ को कंटिन्यू रखते हैं और आज हम करेंगे हमारी basic english की स्टेप नंबर 17 और सेट स्टेप 17 के अंतर्गत हम आज translation जो है सीखेंगे। हम फ्यूचर की will be और shall be का प्रयोग, जिसे हम कह सकते हैं फ्यूचर का जो है हमने अभी तक प्रेजेंट और पास्ट किया था और अब हम सीखेंगे future tense का बनाना। जैसे जिसके लास्ट में गा गे गी आते हो, जैसे हमने अभी तक सीखा था तो कि पास्ट और प्रेजेंट का, आज हम इसमें सीखेंगे कि अगर फ्यूचर सेंटेंस से संबंधित अगर कोई वाक्य आते हैं तो उसको हमने इंग्लिश में ट्रांसलेट कैसे करने हैं। तो स्टूडेंट्स, इस प्रकार के जो वाक्य होते हैं, तो जैसे कि ये देखिए एग्जाम्पल के तौर पर हम लोग उपस्थित रहेंगे, यानी कि जिसके लास्ट में गा गे गी आता है वो हमारे वाक्य होते हैं फ्यूचर के। तो इस प्रकार के सेंटेंस को बनाने के लिए किस प्रकार से हमने स्ट्रक्चर क्या होती है वो सबसे पहले आप इस स्ट्रक्चर को देख लीजिए कि स्ट्रक्चर क्या होती है। स्ट्रक्चर को आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले ये हमारे पास सिंपल सेंटेंस की है, ये नेगेटिव की है, ये इंट्रोगेटिव की है, ये डब्ल्यू एच की स्ट्रक्चर है। तो इस स्ट्रक्चर को आप सबसे पहले नोट कर लीजिए कि स्ट्रक्चर जो है आपने अगर नोट कर ली तो उसके बाद आप आसानी से कर सकते हैं। यानी कि सब्जेक्ट, will और शैल, उसके बाद बी और उसके बाद एडजेक्टिव या नाउन सबसे लास्ट में आते हैं, यानी कि लास्ट में जो एडजेक्टिव या नाउन दिया हो सकता है। तो इन्हीं के आधार पर हम ये सेंटेंस करेंगे। तो अब देखिए सबसे पहले इसमें लिखा है इसमें कि हम लोग उपस्थित रहेंगे, तो इसमें वही सब्जेक्ट का आपको पता है, ये चीज़ें सारी बताई हुई है आपको। तो हम लोग, हम लोग के लिए ना कई बार अक्सर स्टूडेंट ये लिख देते हैं हम लोग के लिए we people या वे लोग, दे पीपल। तो ये आपने ये नहीं लिखना, आप सीधा वी लिख दीजिए। वी का मतलब हम, हम का मतलब हम लोग से ही है। वे लोग अगर आ जाए तो दोज, या तो आप those people लिखिए या खाली दे भी आप लिख सकते हैं। तो इसमें आपने ये दे पीपल जो है ना आपने कभी नहीं लिखना, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो यहाँ पर है हम लोग, तो we people नहीं लिखें कभी भी, हमेशा आप वी का प्रयोग ही करेंगे। यहाँ हमारे पास सब्जेक्ट हमारे पास हो गया वी, और वी के साथ हमने क्या लगाना है, शेल का प्रयोग करना है। ये आपने एक चीज़ थोड़ा सा ध्यान रख लेना है, ये एक मैं आपको बता दूं, ये नोट कर सकते हो आप कि आई और वी इनके साथ आपने लगाना है शेल, और बाकी जो जितने भी बच गए हमारे पास you, ही, she, it और जितने भी बच गए उनके साथ आपने विल का प्रयोग करना है। इस चीज़ को भी आपने नोट कर लेना, ये भी एक इम्पोर्टेंट है जो आपने ध्यान में रखना है कि यहाँ तो यहाँ हमारे पास सब्जेक्ट we है, तो वी का है तो इसके साथ हम प्रयोग करेंगे शेल का, शेल, और उसके बाद हमने क्या लगाना है, बी, we shall be, और उसके बाद हमने क्या लगाना है, ये उपस्थित। उपस्थित की अंग्रेजी आपको पता है, ये वोकेबलरी के तहत आपने आ, सीखा हुआ है ये, तो यहाँ लिखेंगे आप प्रेजेंट, तो क्या बन जाएगा, we shall be present, ये आपका आंसर बन जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखिए, अब दूसरा था इसमें नहीं रहेंगे, यानी सेंटेंस नेगेटिव है, तो इसमें थोड़ा ध्यान ये रखना है कि नोट आपने कहाँ लगाना है, यही बात इसमें बताई गई है। बाकी तो रूल वही है कि हेल्पिंग वर्ब के बाद नोट आएगा, लेकिन इसमें हेल्पिंग वर्ब क्योंकि दो वाक्य हैं, शेल और will be दो हैं, तो इसमें चक्कर ये पड़ता है भी नोट हम कहाँ लगाएं, तो यही चीज़ इसमें बताई गई है कि नोट आपने कहाँ लगाना है। अब इसमें देखिए we shall not be, अब देखिए नोट जो है वो कहाँ है, विल और शैल बी के बीच में नोट आया है, तो ये ध्यान रखना आपने कि जो नोट लगाना है वो शैल या विल के तुरंत बाद लगाना है, और बी जो है बी वो आपने नोट के बाद प्रयोग में करना है। यही बात आपने विशेष तौर पे ध्यान रखनी है। इसके बाद आप इंट्रोगेटिव को ले लें, तो इंट्रोगेटिव के अंदर भी वही होता है। इंट्रोगेटिव में सबसे पहले क्या होता है, हेल्पिंग वर्ब आती है, तो हेल्पिंग वर्ब भी इसमें वही बात है, इसमें एक भी शेल और विल दो है इसमें हेल्पिंग वर्ब, तो बाहर कौन सा निकलेगा इसमें भी ध्यान रखना है कि हेल्पिंग वर्ब में केवल पहला जो भाग होता है हेल्पिंग वर्ब का, केवल वही बाहर निकलता है। तो इसमें देखिए शेल, केवल हमने शेल को बाहर निकाला है, शेल, उसके बाद आपका सब्जेक्ट आएगा और उसके बाद आपका बी जो है वो सब्जेक्ट के बाद ही रहेगा। इस चीज़ को आपने ध्यान में रखना है कि केवल शेल बाहर आएगा। शैल we be present, पीछे वही क्वेश्चन मार्क, यानी स्ट्रक्चर सेम वही है, कुछ अंतर नहीं है। सिर्फ अंतर इसमें क्या है कि हमारी हेल्पिंग वर्ब इसमें दो भागों में बटी हुई है, यानी दो वर्ड्स की है, तो आपने केवल पहला ही वर्ड बाहर निकालना है, दूसरा वर्ड सब्जेक्ट के बाद ही रखना है। चौथा एग्जाम्पल, वे लोग क्यों उपस्थित है, यानी इंट्रोगेटिव वर्ड सेंटेंस के बीच में आ रहा है। अगर सेंटेंस के बीच में आता है तो उसके लिए आपको पता है, उसके लिए हमने क्या करना होता है, उसके लिए हमने करना होता है कि जो इंट्रोगेटिव वर्ड होता है इसकी इंग्लिश बनानी होती है। तो इंग्लिश की इंग्लिश क्या होगी, वाई, स्ट्रक्चर वही है, वाई के बाद हमने फिर वही लगा देना है, हेल्पिंग वर्ब लगानी है। हेल्पिंग वर्ब इसमें क्योंकि सब्जेक्ट दे है, दे के साथ विल आएगा तो यहाँ पर विल आ जाएगा पहले, फिर सब्जेक्ट आएगा और बी जो है सब्जेक्ट के बाद ही रहेगा, और फिर प्रेजेंट लास्ट में आपका जो एडजेक्टिव है आ जाएगा। तो कहने का मतलब क्या है, जो स्ट्रक्चर है हमारी, जो स्ट्रक्चर आप इधर देखिए, जो ये स्ट्रक्चर है हमारी, इस स्ट्रक्चर को आपने नहीं भूलना है। स्ट्रक्चर को आपने जो हमारी फॉर्मेशन है स्ट्रक्चर इससे पहले भी जो translation में करवाई गई है उसी के आधार पर ये सारे सेंटेंस आपके चलेंगे। तो ये जो है हमारे जो एग्जाम्पल थे इसके ज़रिए आपको उम्मीद है कुछ और एग्जाम्पल आप देखिए। स्टूडेंट्स, ये कुछ सेंटेंस और हमने यहाँ लिखे हैं, इनके आप translation देखिए, इनको आपने कैसे बनाना है। जैसे वह यहाँ होगा, तो वह के लिए हमने क्या लगाना है, ही।
ही सेंटेंस हमारा सिंपल है या अफर्मेटिव है। ही के बाद आपने क्या लगा, ही के साथ क्या लगाओगे आप? विल, और विल के बाद आप क्या लगाओगे? बी, he will be, और यहाँ लास्ट में क्या लगा दोगे? Here, he will be here. मैं यहाँ होऊँगा, आई शैल बी हेयर। तुम वहाँ होंगे, you will be there. तो इस प्रकार से आपने ये हो जाएगा। दूसरा, जैसे मेरा भाई एक सैनिक बनेगा, तो मेरा भाई सब्जेक्ट इसमें क्या है? मेरा भाई, तो इसमें क्या हो जाएगा? My brother, my brother. My brother third person होता है, तो इनके साथ विल का प्रयोग करेंगे, यानी आई और वी के साथ शैल लगाना, बाकी सब के साथ आपने विल का प्रयोग करना है। तो माई ब्रदर के साथ क्या लगा दोगे? Will, will के साथ be, my brother will be क्या बनेगा? एक सैनिक, a soldier. My brother will be a soldier. Simple sentence आपने बनाना ये। नेक्स्ट देखिए, क्या बच्चे प्रसन्न होंगे? इंट्रोगेटिव सेंटेंस आ गया। सब्जेक्ट इसमें क्या है? बच्चे, तो बच्चे चिल्ड्रन, चिल्ड्रन के साथ क्या लगाओगे? विल या शैल? मैंने कहा आपको आई वी को छोड़ के सबके साथ विल का प्रयोग करना है, तो आप विल पहले लगाएंगे, विल, और आपने ध्यान रखना कि बी जो है वो सब्जेक्ट के बाद ही रखना आपने। विल चिल्ड्रन, विल चिल्ड्रन, उसके बाद बी लगा दोगे, विल चिल्ड्रन बी क्या होंगे? प्रसन्न, happy. Will children be happy, क्या बच्चे प्रसन्न होंगे? तो इस प्रकार से आपका इंट्रोगेटिव बन जाएगा। और देखिए, वह आदमी पागल नहीं होगा, नेगेटिव सेंटेंस है, तो नेगेटिव के लिए वह आदमी, अब इसमें क्या है? वह आदमी, तो या तो आप ही लगा दो या फिर आप that person लगाओगे, आप that person या that man, that person, ये भी थर्ड पर्सन है, इसके साथ भी आप क्या लगाओगे? विल। अब क्योंकि नेगेटिव है तो आपने नोट जो है विल के तुरंत बाद आपने नोट लगाना है और बी जो है वो नोट के बाद लगेगा। यानी ये ध्यान रखना इंट्रोगेटिव सेंटेंस में नोट जो है वो शेल और विल के तुरंत बाद, यानी शैल बी और will be के बीच में आता है not. That person will not be mad. तो ये आपका इस प्रकार से सेंटेंस आपने ये बनाने हैं। तो अभी है ना वीडियोस को बंद नहीं करने, अभी आपके सामने एक्सरसाइज की एक स्लाइड आएगी, आपने उस एक्सरसाइज की स्लाइड जो जितने भी सेंटेंस उसमें दिए गए हैं उनको आपने हल करने का प्रयास करना है। तो लीजिए स्लाइड आपके सामने है।
तो स्टूडेंट्स, उम्मीद है आपने ये स्क्रीनशॉट ले लिया होगा या फिर आपने वीडियो को पॉज करके ये सेंटेंस उतार लिए होंगे। ये आपके सामने 20 सेंटेंसेस हैं। आपने इन सेंटेंसेस को अपने नोटबुक में करके देखना है, इनको हल करने की कोशिश करनी है। अगर प्रॉब्लम आती है किसी प्रकार की तो आप मुझसे किसी प्रकार की जो प्रॉब्लम शेयर आप कर सकते हैं। तो स्टूडेंट, ये हमारा आज का था लेसन स्टेप नंबर 17 और उम्मीद है कि आप लगातार इससे जुड़े रहेंगे। फिर जैसे कि मैंने आपको पहले प्रॉमिस किया कि अगर आप लगातार 30 स्टेप्स तक आप मेरे साथ बने रहते हैं तो आप निश्चित तौर पर जो है बहुत ही जल्दी basic english जो है वो आप लिखना और बोलना दोनों ही विधाओं में आप बहुत जल्द अच्छे जो है फ्लुएंट बनने जा रहे हैं। तो स्टूडेंट्स, इसी प्रकार से आप लगातार बने रहिए। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही। फिर मिलते हैं एक और नए वीडियो में फिर नए स्टेप्स के साथ। तब तक आप इसका अभ्यास कीजिए और इंतज़ार कीजिए नेक्स्ट वीडियो का स्टेप नंबर 18 का। That's all from now. Have a nice day. Thank you.